हेलो दोस्तों आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग यूपी टीटी बाल विकास जो की पुराने एक कुष्टन पेपर है 2017 अक्टूबर में हुआ था उससे इसके 30 कुष्टन को सॉल्व करेंगे इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको यूपी टीटी 2018 जो नॉवंबर में हुआ था उसके 30 कुष्टन बाल विकास के सॉल्व करके दिखाए थे तो बाल विकास और सिक्षा सास्त्र अगर इसकी की टीटी का पेपर आज हम लोग सॉल्व करेंगे तो आप भी मेरे साथ कुष्टन को सॉल्व कीजिए आपकी जो भी तैयारी है उसके बेस पर आप कुष्टन के आंसर अंदाजे लगाईए और सबसे बाद में वीडियो के मुझे कमेंट करके बताईए कि आपने तीस में स कितने कुष्टन सही किये इमांदारी से ठीक है दोस्तों अभी सुरू करते हैं पहला कुष्टन आपके सामने है भारती संविधान के किस अनुच्छेद में 6-14 आयूबर्ग के बच्चों के लिए निसुलक और अनिवार इसिक्षा का अधिकार सामिल किया गया है अनुच् 20-15-45-21-a तो जैसा कि हम जानते हैं कि भारती संविधान में बहुत सारे अनुच्छेद हैं और हर एक अनुच्छेद में हमारे जो नागरिक हैं उनके लिए कुछ ना कुछ प्रावधान तय किये गए हैं तो जो निसुलक सिक्षा और अनिवार सिक्षा का जो अधिकार है वो कौन से अनुच्छेद में दिया गया है तो इसका जो आंसर है वो है और अनुच्छेद 21-a सही होगा क्योंकि जब संविधान बनाया गया था तो अनुच्छेद 21 में एक क्लॉल जाला गया था कि हमारे यहां पर जो सिक्षा है वो एक इच्छे तदिकार है अगर इच् कि इसका भी बोलते हैं हंदी में इसको जोड़ा गया था और इसे एक मूल एधिकार बना दिया गया और क्या बोला गया कि 6-14 वरस के जो बच्चे हैं उन्हें निसुल को सिक्षा दी जाएगी और सिक्षा अनिवार होनी चाहिए उनके लिए ऐसा प्राभधान किया गया थ आपको याद रहेगा अभी देखिए कुष्चा नंबर दो क्रेस्मर ने व्यक्ति को निम्नुमें से किस प्रमुक प्रकार में बर्गिक्रत किया है अगर आप लोगों ने ये टॉपिक अपनी थियोरी में नहीं पढ़े हैं तो यहां से आप इनको तयार कर लीजिए क्यों स्थीचे теओम सब्सक्राशक में रेवां में था कफया सिर्य चीज़या नहीं होती है तो आपको पुराने कुछतिन इसमयाटि टोपिक किया ठीक है क्रेस्मर ने तीन प्रकारहों में बर्गिलत किया था पहला था क्या अस्ठिक प्रकार था इसे हम हिंदी में बोल सकते हैं हिंदी में सुद्ध हिंदी में अपनी यह समझने वाली हिंदी में एक तो था पतली या फिर चोटे या फिर कम जोर यहां से इसका एक हट जाएगा कि ये तो इसमें बर्गिकत किया गया है अब प्रमुक प्रकार पूचा गया है तो दूसरा था एत्रेटिक बोलते हैं जिसका मतलब होता है बड़े या फिर अस्थिर और तीसरा प्रकार था पिये नायक यानि कि शबजी या फिर बसा तो अगर यह तीनों के तीनों ही इसमें आ जाते हैं सुडॉलकाय गोलकाय और द कि सामने अभी टी टीनी मैं से किसको आपन करना होता है मीर्दिक शुपा का अभिष्ग लृष्भत cannot so precious मूल्यक पीटी इसका और क्ली जो पहलोप मॉझेया जो जो होता है मोलने तो यहां से तो आपको nursing मिल जाता है एपस्म के बारे में और बताते हैं इसका मतलब क्या हो तैंसमें इसमें इक रुची बढ़ाना उसमें सभी को विक्सित करने की शम्ता जो इसका मतलब होता है कोई भी विसे या कोई भी 2 ओचे curriculum उसमें ज्यान उसमें रुची उसमें कौसलता आधी को विक्सित करने की शमता उसे बोलते हैं अभिक्षमता और जो अभिक्षमता है ये किसी भी विशे में ज्यान आसिल करने की एक अंत्य सक्ति होती है कोई भी सब्जेक्ट है अगर आप उसमें ज्यान प्राप्त करना चाह करता है उसको बड़ी आसानी से समझ सकता है और अभिक छम्ता के द्वारा ही वह उसका स्लेवस तै करता है हैं कि संगननं का सिद्दान्त निम्नमे से किस्त की व्याक्या करता है और जो में मोरी या फिर जो एक समेकन प्रक्रियाओं का एक वर्ग है जो सुरुवात में क्या होता है सुरुवात में तो अधिग्रेहंड होता है उसके बाद मेमोरी ट्रेस को इस्तिर करता है तो समयकन को क्या बोलते हैं सिनाप्टिक समयकन में भी अलग किया जाता है जो कि बाद के जो चरण है उसके बाद दीरक क्लेक समाधान बन जाता है तो संग्नन का सिद्धान त닭 वो िस्मरती की व्याख्या कुछिए थी वह排त को से 5 कुछण नमबर पाँच है निम्न मैं से कौन सी सिक्षा मनुब ःज्ञान की सरवादिक व्यक्तिन्ष्ट विधी है इनमेंसे कौन सी सिक्षा है जो कि मनौ विज्ञान की सरवादिक व्यक्तिनिष्ट विधी अंतर दर्सन वहिर दर्सन अवलोकन या फिर प्रयोगी करण तो यहां पर उप्से नमबर एक सही हो जाता है वह अंतर दर्सन जो सिक्षा मनो विज्यान है उसकी सबसे व्यक्तिनिष्ट या फिर आत्मनिष्ट बोल सकते हैं वो विधी है अंतरदर्सन अंतरदर्सन क्या होता है आत्म नरीक्षड याने कि खुद का नरीक्षड करने की विधी है तो इस विधी में होता क्या है जो इंसान या फिर व्यक् दौरा आपने स्वयम की क्रियाओं का नरीक्षर ही अंतर्दर्सन क कहलाता कहने मतलब है आज कल आपने सुना होगा ध्यान है फिर एंग्लिस में बोलते हैं मेडिटेशन तो जब आप मेडिटेशन करते हैं तो उस समय अपने मस्तिस्की के द्वारा आप बहुत कुछ सोच सकते हैं बहुत कुछ कर सकते हैं तो यानि कि खुद को निरिक्षड करना होता है अंतर दर्शन ठीक है कुछिन नमबर 6 है अलवर्ट बंडूरा निम्नमे से किस से संबंदित हैं चार आपके सामने सामाजिक अधिगम का सिद्दान्त व्याभारबादी सिद्दान्त संग्यानात्मक विकास का सिद्दान्त या फिर मनोलेंगिक विकास तो जो अलवर्ट बंडूरा है वो सामाजिक अलबर्ट बंडूरा जो एक मनोवग्यानिक हैं वो सामाजिक संग्यानात्मक बग्यानिक बोले जाते थे और उनका जो सामाजिक सिक्षा सिद्धान्त या फिर सामाजिक अधिगम सिद्धान्त जो है उससे वो संबंदित हैं तो वह है सामाजिक सिक्षा सिद्धान्त या फि या फिर यह बोल दीजे उनकी प्रसिद्ध जो बोगोडोल प्रियोग हैं तो उन सब के लिए या उनकी अवधाड़ा के लिए वह बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे तो इनका यानि की अलवर्ट बंडूरा का सामाजिक सिक्चा सिद्धान्त अवलोकन अनुकरन और मोडलिं के महतुपर बल देता है उनका जो यह शिद्धान्त पहले वाला जो आप देख रहे हैं यह एक तो अनुकरन का बल देता है और मोडलिंग के महतुपर बहुत ज़्यादा बल देता है तो इसका अप्शन नम्मर एक सही है कि अलवर्ट बंडूरा जो मोनोगज्यानिक थे व पर अबिरुची के कारन तो जब हम अदिगम करते हैं तो अदिगम करते हुँ कि हम जब एक एसी इस्तिति में आ जाएं जो इसकी प्रक्रिया है उसका प्रमुग्विसेस्था जो होती है उसे ही बोलते हैं पतार और इससे एक जो एज होती है उस एज को ब्यक्त किया जाता है कि जब सीखने की क्रिया में अब इस एज की बाद कोई भी प्रक्ति नहीं होगी तो इन सम्में से क्या होता है कि थकान की वज़े से अधिगम बक्र में पठार बनता है बिलकुल सही आंसर होगा कुश्य नमबर आठ है दर्पन चित्र परिक्षण किसके मापन में प्रियुक्त होता है अधिगम की गती अधिगम अंतरन स्रजनात्मक्ता और अभिरुची तो जो दर्पन चित्र परिक्षण है उसे एक मनोबैग्जानिक टेक्नलोजी के रूप में भी हम यूज करते हैं या उससे अल्ली यह समझ लीजिए आप एक धर्पन चित्र परिक्षण है यह जो मनोबैग्जानिक टेक्निक है और इसमें होता क्या है कि जो अधिगम की प्रक्रिया है अधिगम की प्रक्रिया क को मुठी से संबंदित किया जाता है मुठी से संबंदित होता है और फिर जो व्यक्तित्त होता है कि व्यक्तित्त के छेत्र में इसे बढ़ाया जाता है तो इस परिक्षण का अपयोग हम अधिगम अंत्रन या फिर समन्वय या फिर तंत्र का मनुविज्यान छती इन समय करते हैं तो यहां पर option कौन सा आता है अधिगम अंत्रण option नमबर दो इसका सही होगा कुश्चन नमबर 9 है cloud picture test निम्न मैं से किसके मापन में प्रियुक्त होता है दरपन चित्र आपने समझ लिया अभी cloud picture और टेस्ट के बारे में बतायो बुढ़ी व्यक्तितु अभिक चंप या फिर अविरुची तो यह होता ओर्टित्तु को मापन है option no.2 इसका सही है इसमें होता क्या है कि तनाव या फिर प्रदर्शन परिक्षड है या कार्यात्मक परिक्षड है इन सभी के मापन की आधार पर परस्टनल्टी का टेस्ट किया जाता है ठीक है question no.10 है इन मैंसे भिन्न कौन सा है ती एटी 16PF रेवेन का परिक्षड या फिर डॉक्टर ए मैं परिक्षड तो इसका option no.3 होगा रेवेन का परिक्षड क्योंकि जो रेवेन का परिक्षड है वो इन तीनों से अलग है क्योंकि इसका जो संबंद होता है वो जब हम teaching करते हैं सिक्षण करते हैं उसमें बरबल औ और नौन बरबल जो एदी म्यूड है उनको मापने के लिए किया जाता है जबकि बाकि जो तीन है वो मनोवग्यानिक परिक्षड है यानि कि यह जो टी एटी 16PF और डॉक्टर ए मैं परिक्षड यह है मनोवग्यानिक परिक्षड और जो रेवेन का परिक्षड है वो नो कि मांदिक्षड क्या होगी आठ नो दस या फिर नाइन पोईंट फाइव मैं तो इसका आंसर पहले अप निकालने से पहले देख जी निकालेंगे कैसे इसे वैसे इसका आंसर है चार ठीक है नो पॉंट पांच मैं आप पांसर उत्तरमाला से बता रहा हूं अभी से नि तो कहने का मतलब है यह 6 है तो 6 यानि कि सम संख्या हो गई है तो सम में होता क्या है जैसे कि 6 है तो यहां पर 9 और 10 यह जो हो गए ना दोनों इन दोनों को जोड़ करके इसका आधा कर दो यहां पर क्या होगा 9 तो कितना हो जाएगा 9.5 आ जाएगा ठीक है तो इस तरीके से माद्यका निकल जाएगी यानि कि तीसरा अंक प्लस चौथा अंक वट्टे दो और अगर यहां पर विसम संक्या होती तो इनकी बीच का जो है वो माद्यका हो जाती है ठीक है वह अगर विसम घड़ित में देखे तो वहां समझ जाएंगे तो यहां पर अप्शन नमबर चार सही है कुश्चन नमबर बारा है कि सूज या अंतरदश्टी के सिद्धानत का प्रतिपादन किसने किया है फंडा एक गैस्टल्टवादी मनोवग्यानिक है गार्टी या फिर इसकिनर तो सूज या फिर इसे एक क्रम बाइजयने की वेवस्तित जो उपचार है जिसे बोलते हैं कौफा तो उसे गैस्टल्टवादी मनोवग्यानिक के सिद्धान्त 1935 में मिला था वह क्या मिला था एक तो जिसे हम बोलते हैं सीखने का पूरा और सबसे वेवस्तित उपचार जिसे बोलते हैं कौ समस्या की इस्तिती है और जो चात्र हैं उनको समस्या को पूरी तरह से देखना चाहिए और अंतरश्टी में इसका समाधान संभव है इसलिए जो सूज या फिर अंतरश्टी के सिद्धान्त को बला जाता है गेस्टल्ट वादी मनोवग्यानिकों ने प्रतिपादित किया कुश्चन नमर 13 है अभी मैक डूगल के अनुसार प्रत्यक मूल प्रवर्ती से संबंद होता है संग्यान का संबेक का संबेदना का या फिर शिंतन का तो प्रत्यक मूल प्रवर्ती से किसका संबंद होता है अगर मैक डूगल जिनका पुरा नाम था विल्यम मैक डूगल उन प्रवाबो संध्यान संभेदना और चिंतन जूर नमबर है पहला तीसरा और चोथा है वो सबीके सभी संभेद से रिलेटेड होते हैं और इन्होंने क्या बोला है कि सामाजिक प्रतिक्रिया अगर विक्सित हो रही है तो विक्सित करना और इसके लक्षे करन को लक्ष बनाने में रत्ति के महत्तों के बारे में इन्होंने बताया है तो यहाँ पर आप यह समझ लीजिए कि जो सम्वेग है वो मूल प्रवर्ती से संबंद होता है कुश्चन नमबर 14 है कि पूर्व अनभव के आधार पर समवेदना को अर्थ प्रदान करना क्या कहलाता है समवेदना, प्रत्यक्ष ग्यान, अभिप्रेदना या फिर कल्पना अगर आप पुराने अनभव के आधार पर देखेंगे तो जो समवेदना होती है उसको अगर आप कोई अर्थ देंगे तो उसका क्या अर्थ क्या दे सकते है समवेदना को अगर पकट करना है तो उसका आर्थ देने के लिए हम प्रत्यक्ष ग्यान भी बोल सकते हैं अब पूर्व अनभव के आदार पर देखेंगे तो ठीक है ओप्सन नमबर दो इसका सही हो जाता है कुश्चन नमबर पंद्रा है पांच वर्स के मोहन की मानसिक आयू आठ वर्स है और उसकी बुद्धी लब्दी कितनी है यह आपको बताना अब यहां पर देखिए चार ऑप्सन दिये हैं तो चार ऑप्सन से पहले मैं आपको फॉर्मूला बताता हूं बुद्धी लब्दी क्या होता है यहां पर मानसिक आयू कितनी है आठ वर्स रियल आयू है पांच वर्स इंट्व हंडेड कर दीजिए यहां पर यह हो जाएगा एट हंडेड अपन फाइव ठीक है अब यहां से आप इसका आंसर निकालेंगे तो आ जाएगा यहां पर 160 अगर कोई पांच वर्स का बच्चे एक आठ वर्स के बच्चे के बराबर सोच रहा है तो उसका IQ आजाएगा 160 यहां पर कौन सा हो जाएगा option नंबर 2 से ही हो जाएगा कुश्चन नंबर 16 है अभी कौन सा बुद्धी लब्दी इस्तर मंद बुद्धी वाले बच्चों का प्रसिक्षड योग बुद्धी लब्दी इस्तर कहलाता है यह जो चार बुद्धी लब्दी इस्तर दिये हैं इसे बच्चे जो की प्रसिक्षड योग की बुद्धी लब्दी इस्तर बुद्धी इस्तर बोले जाएगा 35 और उससे कम यानि कि 35 एवं 20 तक की जो IQ होती है ऐसे बच्चे जो कि प्रसिक्षर योगी बुद्ध लग्दी स्थर बोले जाते हैं अब यह क्या एक नूरोलोजिकल एक कंडिसन होती है वहाँ पर उसकी जरुरत होती है और इसे बुनियादी कोंसल और पर रिवेक्षर के साथ सिखाया जा सकता है यानि कि किसी इंस्ट्रक्टर के साथ कुश्चन नमबर 17 है अभी रोसार्क इंक ब्लांट टेस्ट का प्रियोग निमनुमे से किसके मापने के लिए किया जाता है ब्यक्तित्त, बुद्धी, अभिक्षमता और अभिरुची आप कुश्चन में पढ़ रहे होंगे कुछ नए नए आपने टेस्ट के नाम पढ़े हैं इन टेस्टों के नाम लिख लीजिए आप पता कीजिए मैं भी थिवरी में बताऊंगा क्योंकि कुश्चन अगर आचोके हैं UPTT में तो आप समझ लीजिए कभी भी आ सकता है तो इन चारों में से किसके मापने के लिए होता है रोसार्क इंक ब्लांट टेस्ट यह होता है ब्यक्तित्त के मापने के लिए इसे आप रोसार्क परिक्षड भी बोल सकते हैं या फिर रोसार्क स्याही का धब्बा परिक्षड भी बोल सकते हैं या फिर रोसार्क टक्निक भी बोल सकते हैं यह एक तरीके से मनोबैज्ञानिक परिक्षड होता है और इसमें होता क्या है कि कोई मिभ्यक्ति की जो विशेस्ता traces और एक भवनात्म कारवीदी होती है, उसकी जांच की जाती है और इसका जो नाम है एक स्विस्त मनोगा जानिक्ते हर्मन रोसारक उनके नाम पर रखा गया है ठीक है कुछिछा nou girl-2 है ओभी कि निवन में से कोंसा विस्मुर्ती का कारण नहीं है विस्मुर्ती क्या होता है विस्मुर्ति का एक्समुर्ट या भूलने का कारण नहीं है तो आपको सामने सोज में आ रहा हुगा अगर सीखने की कमी है तो कारण बन सकता है मानसिक द्वंद है तो भी कारण बन सकता है भूलने का और सीखने की अगर गलत भी दिये तो भी बन सकता है और विज्ञान जो संख्यात्मक प्रदत्त को एकत्र करने या इखट्टा करने विभाजत करने प्रस्तुत करने तुलना करने और व्याख्या करने की विदी से सम्मंदित है क्या कहलाता है। शांखिकी विज्ञान, गड़त विज्ञान, जाविति विज्ञान या फिर सम भाव्यता। तो यहां पर आप यह बताई एसा कौन सा विज्ञान है फिर ऐसी कौन सी साइंस है जिसमें यह सब चीज़ें जो पर बताई है कि कोई भी संख्या होती है उसको इखटा करना डिवाइड करना प्रेजेंट करना कम्पेर करना और एक्सटेंड करना यह सभी चीज़ें करना प्रस्तुत करना तुलना करना और ब्याख्या करना की विधी होती है और यह फाइनली जो डाटा होता है उसके संगठन से संबंदित एक विध्या है और इसमें जो सर्विक्षड होते हैं उन्हें सामिल किया जाता है कुश्ता नमबर 20 देखेंगे जो पिछले बच्च लब्दी है उसकी अफधारणा कौन से मनोबच देने के दिए गार्डन शोनेल बटन होल या फिर स्ट्रील वर्ट तो इन चारों के नाम आपने सुने होंगे मनोबच ग्यानिकों के तो इन में से जो अफसन नमबर 4 है वो बेवकुल सही है स्ट्रील वर्ट है स्ट्रील वर है उनकी सेक्षिक लब्दियों से सांखे की रूप में भी आप देख सकते हैं तो ट्वंटी का उप्सन नमबर 4 ही हो गया कुश्चन नमबर 21 है निम्न में से कौन सा एक उत्तम परिक्षड की विसेस्ताओं से भिन है विश्वसनियता वैदता वस्तुनिष्टता या फिर अब च्छमता इन चारों में से ऐसा कौन सा है जो कि एक उत्तम परिक्षड की विसेस्ताओं है उनमें से नहीं है आप लोग भी बताईए यह तो एक नॉर्मल कॉमन कुश्चन है तो जैसे कि कोई उत्तम परिक्षड यानिक जो अच्छे परिक्षड होते हैं उसकी विसेस स्द्धा दिया ही जाता है लेकिन जो अभी क्षमता है अभी क्षमता क्या है है एक घ्यान कॉसल मैंने आप पहले जो परिकु 가u AMत का उत्तम परिक्षर से कोई संबंद नहीं है परिक्षर की विश्वसनियता बैदता वस्तनिष्टा देखी जाती है अब एक छंता एक मनोबग्ज्यानिक कौसल है यान कि ग्यान कौसल है तो यह विश्विस्ताम से भिन है आपसा नमबर चार सही हो जाएगा कुछ नमबर बा सबंस्ते हैं बाकिए त के ठीन हो बुद्धी के सिद्दानथ हैं यहानिक के धीन को बुद्धी के सिद्दान भोल सकते हैं एक तित ग्याकण सिद्दांत दित्त्त्त्त्तु सिद्दंत्थ उत्तु सिद्द्द्द्द्रें का समूवकारक hon नाम बता दियो को of sin bere ग्रंटिर्टीलिम्नति मैं से कौन सी एक अंत तकर हो ग्रंति नहीं एडिनल ग्रंथी प्यूस ग्रंथी लार ग्रंथी या फिर थाइराड ग्रंथी तो अंत्यस्तरावी ग्रंथी इनमें से कौन सी नहीं है जो लार ग्रंथी है वो अंत्यस्तरावी ग्रंथी नहीं है अफसे नम्मर तीन इसका सही है सबसे पहले जान लिया अब होता क्या है कि और है आप एकशो क्राइन ग्रंथियों नलिकाों के साथ जुडि एक ग्रंथियों जो कि लीकोज पया आर प्याड़ करती हैं इसमें इसमें एक अन्यायम वहता है घो ryd जो की पाचक ऑफ होता है जो क्या करता है जो रता है इस्टार्च को माल्थेस और ग्लुकोज में डिवाइड करता है और फिर हमारा खाना होता है उसे पाचन में शाहिता करता है तो लार गंति एक अंत्या स्रावी गंति नहीं है कुष्चन नंबर 24 प्याजे के इस्टार संग्यानात्मक विकास की दुति अवस्था क्या है जनिंद्री अवस्था आप्चारिक संक्रिया की अवस्था पूर्व संक्रिया की अवस्था या फिर मूर्थ संक्रिया की अवस्था आपने कुछ चैप्टर नमबर 2 में पढ़े होगे जीन प्याजे के संगयनात्मक विकास के बारे में तो उसकी दुती अवस्ता कौन सी है 24 में आपको बताना तो ये है ओपन्से नमबर 3 पूर्व संक्रिया की अवस्ता तो प्याजे ने जो संग्यानात्मक विकास की अवस्ता ही बताई थी उसमें जो दुती अवस्ता है वो पूर्व संक्रियात्मक की अवस्ता होती है इसमें क्या होता है कि जो दो से साथ वर्स के जो बीच की आयू में ये देखी जाती है और इसमें प्रतिकात्मक जो विचार है वो विक्सित होते हैं इसमें बच्चा जो चीजा होती यह वस्तम होती है उसके जो भौतिक गुड़ हैं उन से उनके साथ में खुद को समन्मित नहीं कर पाता है बहुत सारे ऐसे बहुत होते हैं 24 का आफसर नम्मर 3 सही आंसर होगा कुष्टन नम्मर 25 है सारी लिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है वंसानुक्रम बातावरन खेल और व्यायाम या फिर यह सभी तो सारी लिक विकास को कौन से चीजें हैं जो प्रभावित करते है चेक्टर नमबर वन का कुष्टन है बहुती एक अबसक्रम सारी विकास प्रभावित करते है तो आफसन नम्मर चार के शभी हो गए इसका correct answer Question No. 26 है बुद्धी लब्दी की गढ़ना का सही सूत्र इनमें से कौन सा है मानसिक आयू बटे बास्तिविक आयू इंटु 100 बास्तिविक आयू बटे मानसिक आयू इंटु 100 या फिर बास्तिविक आयू बटे मानसिक आयू लब्दी निकाली थी ना mental age upon real age into hundred तो कौन सा है यह वाला option no.1 26 का option no.1 सही हो जाएगा Question no.27 है चिंतन शील सोच की चर्चा इनमें से किस ने की है डेवी रॉस बुडवर्थ और ड्रेवर जो चिंतन शील सोच का विचार है वो 1910 में जॉन डेवी ने दिया था आप्सट नम्बर एक इसका सही हो जाता है कम दिया था हम 1010 में तो डेवी की सबसे जो बुनियादी धारण यह थी कि सीखने से उस डिग्री में सुधार होता है जो प्रतिविंब की प्रक्रियासे उत्पन होता है ठीक है प्रतिवेमी की प्रक्रियासे मतलब जो भी कोछी देखने की प्रक्रियासे जो उत्पन होता है स्थीखने से उस डिग्री में सुधार होता है 27 का उप्शन नमबर एक सही हो गया कुछ से नमबर 28 है दोस्तों अभी आगमनात्मक तर्क के इस तरों में कौन सा सामिल नहीं है अवलोकन प्रियोग सामानी करन या फिर कलपना जो आगमनात्मक तर्क हैं उनके इस तरों में से इन चारों में से कौन सा सामिल नहीं है जो आगमनात्मक तर्क हैं उनमें कलपना को सामिल नहीं किया गया है यानि कि अ सामिल किया जाता है और एक जो लक्ष उनमुखी सोच है जो कि टार्गेट की तरफ जाने वाली जो सोच है उसकी और यह पेरिद करता है या फिर उस इस तरफ की सोच की तरफ इंडिगेट करता है तो 28 का ओप्सन नमबर 4 है कलपना कलपना को जो आगना आग नमात्मक आग मना आगल जो तर्ग है उनके इस तरों में सामिल नहीं किया गया है ऑप्सन नमर 4 ही हो गया कुछन नमर 29 कि सीखी गईी बात को धारन करने और फिर से याद करने में अस्पल होना क्या कहलाता है विस्मरन है धारन है चिंतन है कहने का मत्रब है आगर आपने कोई बात से किए उस कुश्चन नमबर 30, मूल प्रवर्ती की एक प्रमुक विश्यस्था है जो पाई जाती है? केवल मनुस्यों में, केवल बिल्लियों और चुओं में, सभी प्रारियों में, और यह जन्मजात और प्राकृतिक होती है या फिर केवल कलाकारों में? जो मूल प्रवर्ति की प्रमुक विशेस्ता है वो कहां पाई जाती है यह एक तो सभी प्राणियों में पाई जाती है और यह जर्मजात और प्राकरतिक होती है जो मूल प्रवर्ति की प्रमुक विशेस्ता कहने का तो आपका एटिटूट भी समझ सकते हो क्योंकि कुछ समाज और बातावरन में प्रभाव से भी होता है जो कि बाद में होता है लेकिन एक जो मूल पाते हैं वही रहती हैं तो कुश्चन नमबर तीन का आप यहां पर आंसर कर सकते हैं और तीन का तीन तो दोस्तों धन्यवाद टोटल तीस कुश्चन थे यूपी टीटी 2017 के कुश्चन पेपर से अब आप लोग समझ गए होंगे कि कुश्चन किस तरीके के आते हैं और क्या-क्या पूंच सकते हैं सबसे ज़्यदा आप मैंने जो दो जो वीडियो बनाए हैं 2018 और 2017 के अनुसार में आपको यह बता सकता हूं एक तो आपको याद रखना है दोस्तों क्या मुनोबैग ज्यानिकों ने क्या-क्या थोरी दी वह बज़ादा कुश्चन आ रहे हैं और दूसरा जो बहुत सारे परिक्षर हुए हैं वह किसने किये हैं किसने उनका रहा है उनके रेजल्ट क्या रहे हैं यह भी चीज़ें काफी पूची जा रहे हैं ठीक है बाकि बुद्धी वगरा से चेप्टर इनमें से एक दो कुश्चन आ रहे हैं तो इन्हें आप याद कर लीजिए कंटीनियू पुराने कुश्चन को सॉल्व करते जाईए और नई की क्लासे जबो भी मैं शुरू करने बाला हूं तो उनसे आप आराम से पढ़ सकते हैं पूरा गबरा तयारी कर सकते हैं यूपी टीटी के लिए धन्यवाद दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो कमेंट कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और साथी साथ में अपने दोस्तों को भी बताईए जिससे की अधिक से अधिक लोग इसे समझ सकें धन्यवाद